बीजेपी सांसद और पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर ने थाली एक रुपए वाली का मंगलवार को उद्घाटन किया। इस जन रसोई के माध्यम से न्यू अशोक नगर में 1000 लोगों को एक रुपए में भोजन कराया जाएगा। इस दौरान दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल पर निशाना साधते हुए गंभीर ने कहा कि इस व्यक्ति ने लोगों से वादे तो बहुत किए, लेकिन पूरा कुछ नहीं किया। बीजेपी सांसद गौतम गंभीर ने कहा कि मेरे पास प्रचार के लिए फालतू पैसे नहीं हैं, इसलिए गरीबों को खाना खिलाने में खर्च कर रहा हूँ। केजरीवाल ने सीट जीतने के लिए एक महिला की इज्जत तक दांव पर लगा दी, तो वो आम लोगों के लिए क्या काम आएंगे। मैं राजनीति में सच का साथ देने और झूठों से लड़ाई लड़ने के लिए आया हूँ। गौतम गंभीर की तरफ से शुरू की गई ये दूसरी जन रसोई है। इससे पहले 24 दिसंबर को गांधीनगर में पहली जन रसोई की शुरुआत की गई थी, जिसमें अब तक लगभग 50,000 लोग खाना खा चुके हैं। सांसद गौतम गंभीर ने कहा कि जन रसोई चलाने के ये कदम उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन कोई भूखा ना सोए को पूरा करने के लिए उठाया है। गांधीनगर और न्यू अशोकनगर की जन रसोई में हर रोज करीब 3000 लोगों को एक रुपए में थाली उपलब्ध कराई जाएगी। गौतम गंभीर ने कहा कि ये रसोई समाज के आखिरी पायदान पर खड़े उस व्यक्ति को सम्मान से खाना खिलाने के लिए है जो भूखा है। मैं राजनीति में इसलिए आया हूँ कि आम लोगों की मदद कर सकूं। BCN NEWS के लिए दिल्ली से संवाददाता ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।